Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज 12 जुलाई 2022 है, तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हमें कवर करने हैं। हमारा फर्स्ट आर्टिकल ओ वैली के बारे में है। ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट्स अक्सर होते रहते हैं अगर एनिमल्स के पास प्रॉपर नेचुरल हैबिटेट ना हो तो फिर वो रिहायशी इलाकों में एंट्री करते हैं और उनका सामना इंसानों से हो जाता है। ओ वैली जो कि गुडालूर में है, वहाँ पे पिछले दो महीनों में तीन ऐसे केसेस देखने को मिले हैं जहाँ पे तीन अलग-अलग एलिफेंट्स ने तीन ह्यूमंस की जान ले ली। That was the case of human animal conflict. O valley short and name है जेम्स ऑटरलॉनी। ये जो व्यक्ति थे जिन्होंने इस रीजन में टी प्लांटेशन की शुरुआत की, उन्हीं के नाम पर इस वैली का नाम ओ वैली रख दिया गया। जो ओ वैली है ये आपको तमिलनाडु के नीलगिरी डिस्ट्रिक्ट में मिलेगा। ये तमिलनाडु का पूरा एरिया आपको दिख रहा है, तो ये एरिया है जहां पर आपको ओ वैली लार्जली मिलेगा। ये एक सेंट्रल प्लेस है तमिलनाडु, केरला और कर्नाटका की बाउंड्री पे। यहाँ पे आप कर्नाटका देख सकते हैं, ये केरला है, ये तमिलनाडु है और यहाँ पर आपको ओ वैली मिलेगा। तो एकदम बिल्कुल सेंटर में लोकेशन आपको समझ में आ रही है। ये मुदुमलाई नेशनल पार्क और न्यू अमरम्बलम रिजर्व्ड फॉरेस्ट के बीच का एरिया है, मतलब इसी जगह पे लोकेटेड है। न्यू अमरम्बलम रिजर्व फॉरेस्ट, ये कोई नया फॉरेस्ट नहीं है बल्कि ये पूरा इसका नाम है, न्यू इसके नाम का पार्ट है। इसे सन 2002 में रिजर्व फॉरेस्ट का दर्जा दिया गया था, तो ये ओवरऑल इसका नाम ही है। टी एक मेन क्रॉप है जो इस एरिया में कल्टीवेट की जाती है, लेकिन ऐसा नहीं कि केवल चाय का ही उत्पादन होता है। इसके अलावा का, कॉफ़ी, कार्डमम, क्लोव यानी कि लौंग, पेपर, जिंजर और प्लांटेन यानी कि केला, कई सारी ऐसी कैश क्रॉप्स हैं जिनको यहाँ पे उगाया जाता है। संथाना मलाई, इसे एक और नाम दिया जाता है जिसका मतलब होता है सैंडलवुड हिल। सैंडलवुड का मतलब चंदन होता है, मतलब चंदन की पहाड़ियां। ओ वैली का एक मेन अट्रैक्शन रहा है। ये नाम इसे इसलिए मिला क्योंकि एक समय में यहाँ पर बहुत सारे चंदन के पेड़ हुआ करते थे। हालांकि अब पेड़ों की संख्या कम हो गई है, स्टिल ये सेंटर ऑफ अट्रैक्शन तब भी बना रहता है। तो ये मामला ओ वैली के बारे में और ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट के बारे में। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल क्लाउड बर्स्ट के बारे में है, यानी कि बादलों का फटना। अभी हाल ही में जम्मू एंड कश्मीर में जो अमरनाथ की यात्रा का रास्ता होता है वहाँ पर हाईली लोकलाइज्ड रेन देखने को मिली, जिससे बहुत तेज़ी से फ्लड्स आए और अभी की अभी जो भी जानकारियां अवेलेबल हैं उसके अकॉर्डिंग 16 लोगों की इस घटना में जान जा चुकी है। इसे बादलों के फटने की घटना कहा जा रहा है, क्लाउड बर्स्ट कहा जा रहा है। क्लाउड बर्स्ट का मतलब क्या होता है? क्लाउड बर्स्ट का मतलब ये होता है कि अचानक से खूब तेज़ी से बारिश शुरू हो जाए और ये जो बारिश है वो बहुत ही कम पीरियड में बहुत ज़्यादा हो।
इसके साथ ही साथ हेल और थंडर भी देखने को मिले। आखिर कितनी बारिश हो बहुत ही कम पीरियड में कि हम उसे क्लाउड बर्स्ट या बादल का फटना कह सकते हो। इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट यानी कि आईएमडी इसके लिए एक डेफिनेशन देता है। आईएमडी के अकॉर्डिंग किसी भी घटना को क्लाउड बर्स्ट तब कहा जाएगा जब अनएक्सपेक्टेड प्रेसिपिटेशन देखने को मिले, अचानक से बहुत ज़्यादा बारिश हो जाए। प्रेसिपिटेशन में केवल बारिश नहीं आता, इसमें हेल स्टॉर्म वगैरह भी आ जाते हैं, मतलब ओले गिरना वगैरह सब प्रेसिपिटेशन का ही पार्ट है। अगर बहुत ही कम समय में 100 मिलीमीटर तक की बारिश हो जाए या 10 सेंटीमीटर तक की बारिश हो जाए एक घंटे के भीतर, जो एरिया स्पेसिफाई किया जाता है that is 20 to 30 square kilometre, यानी कि 20 से 30 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में विद इन एन आवर 100 मिलीमीटर की बारिश अगर हो जाती है तो इस घटना को आप क्लाउड बर्स्ट या फिर बादलों का फटना कह सकते हैं। क्लाउड बर्स्ट के जो इंस्टेंसेस होते हैं इसमें बहुत तेजी से बारिश शुरू हो जाती है बहुत ही कम समय में और काफी ज्यादा नुकसान भी होता है। लेकिन अगर बहुत तेजी से बारिश हो रही है, डिफाइंड क्राइटेरिया अगर फुलफिल नहीं होता है तो आप उसे बादलों का फटना नहीं कहेंगे। जैसे बारिश बहुत तेज हो रही है लेकिन उसका एरिया ज़्यादा है, या जो मिनिमम अमाउंट ऑफ रेनफॉल की बात की जा रही है आईएमडी के द्वारा that is 10 centimetre per hour, वो फुलफिल नहीं हुआ तो आप उसे क्लाउड बर्स्ट नहीं बोलेंगे। तो ऐसी कौन सी स्थिति होती है जब बादलों के फटने की घटना हो जाती है? जब स्थिति रिलेटिव ह्यूमिडिटी की हो। रिलेटिव ह्यूमिडिटी का मतलब होता है कि एक सर्टेन टेम्परेचर लेवल पे जो एयर है वो कितनी ह्यूमिडिटी को एब्जॉर्ब करके रख सकती है बिना कंडेंसेशन के, उसे रिलेटिव ह्यूमिडिटी कहा जाता है। फर्दर क्लाउड कवर हो, बादल बहुत घने होते चले जाएं लेयर बाय लेयर, और टेम्परेचर कम हो, हवाएं धीमी हो, क्योंकि हवाएं तेज होंगी तो वो क्लाउड्स को स्कैटर कर देंगी, फिर अचानक से तेजी से बारिश हो नहीं पाएगी। अगर ऐसी स्थिति बन जाती है तो बादल के फटने की घटना हो सकती है। थोड़ा और स्पेसिफाई करते हैं। देखिए, क्लाउड बर्स्ट की जो घटना है वो इन जनरल या सामान्यतया हिली एरियाज में ही देखने को मिलती है, क्योंकि हिली एरियाज में कुछ सर्टेन कंडीशंस बन जाती हैं जिसमें बादल फट जाते हैं। एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि क्लाउड बर्स्ट कब होगा इसे प्रेडिक्ट कर पाना इतना आसान नहीं है, लेकिन माउंटेनियस जोन्स में इनके होने की संभावना ज़्यादा रहती है बिकॉज वहाँ का टेरेन और एलिवेशन उन्हें ऐसी परिस्थितियाँ दे देता है। जैसे देखिए, हिली एरियाज में क्या होता है, ओरोग्राफिक रेन देखने को मिलती है। ओरोग्राफिक रेन का मतलब ये होता है कि जब कोई एक पहाड़ी है तो उसका एक हिस्सा होता है जहां पर मॉइस्चर जाके टकराता है, इसे विंडवर्ड साइड बोलते हैं, ठीक है। और जो दूसरा हिस्सा होता है जहां पे मॉइस्चर जा नहीं पाता, सारी बारिश इसी तरफ हो जाती है, उसे लीवर्ड साइड बोलते हैं। अब देखिए होता क्या है कि मान लीजिए कि जो प्लेन वाला एरिया है, यहां से जो हवा है ये फ्लो करती हुई पहाड़ों की ओर जा रही है, ये अपने साथ मॉइस्चर का कंटेंट लेकर जाएगी और कन्वेक्शनल करंट के फॉर्म में ये हवा ऊपर उठेगी अपने साथ मॉइस्चर को लेकर। जब ये ऊपर जाएगी तो नॉर्मल लैप्स रेट के अकॉर्डिंग जो टेम्परेचर है वो गिरेगा और क्लाउड्स फॉर्म हो जाएंगे। अब क्लाउड्स अगर फॉर्म हो गए तो सामान्यतः फिर धीमे धीमे ये जो क्लाउड्स के ड्रॉपलेट्स हैं, वाटर वेपर है, वो कंडेंस हो जाएगा और बारिश हो जानी चाहिए। बढ़िया बात है, ऐसे ही तो बारिश होती है, ये नॉर्मल सी प्रक्रिया है। लेकिन जब ओरोग्राफिक प्रोसेस होता है उसमें होता क्या है कि यहां से पानी जो है वो कंडेंस हो चुका है। अब पानी बरसना तो चाहता है लेकिन नीचे से जो गर्म हवा है ये इस पहाड़ के साथ टकराकर इसके ऊपर दबाव बनाती जा रही है, इसे बरसने नहीं दे रही है। अब लेयर बाय लेयर क्लाउड्स बनते जा रहे हैं। यहां पर जो वाटर वेपर है वो खूब सारा कंडेंस होकर इकट्ठा होता जा रहा है और नीचे से वाटर वेपर ऐड होता जा रहा है। मतलब वाटर वेपर ऐड तो हो रहा है लेकिन नीचे से गर्म हवा इस पानी को बरसने नहीं दे रही है। लेकिन भाई कोई कब तक बर्दाश्त करेगा? जब तक बर्दाश्त कर पाएगा ये बादल तब तक बर्दाश्त करेगा, और जब इससे बर्दाश्त नहीं होगा तो बोलेगा लो, एक बार में वो सारा गिरा देगा। And that will be the incident of cloud burst. Rain drops अचानक से खूब तेजी से बारिश शुरू हो जाती है। तो ये मैकेनिज्म है बादलों के फटने का। ठीक है, ठीक है। इसमें देखिए फिर जब बादल फटते हैं तो फिर पानी बहुत तेजी से फ्लैश फ्लड के फॉर्म में जो प्लेन का एरिया है वहाँ पे फ्लो होने लगता है, डिस्ट्रक्शन करता है। अगर रिहायशी इलाके हैं तो वहाँ पे चीज़ों को बर्बाद कर देता है। तो ये तो बादल के फटने की बात हो गई। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल सन्नाती के बारे में है। लगभग 20 साल हो चुके इसके एक्सकेवेशंस में, उसके बाद इसकी किसी ने सुध ली नहीं थी। ये एक बुद्धिस्ट साइट है जो कि भीमा नदी के किनारे पर है, कंगनहल्ली में। सेनाती साइट का ही, सन्नाती साइट का ही एक हिस्सा है ये कंगनहल्ली, जो कि आपको कालाबुरागी डिस्ट्रिक्ट में मिल जाएगा कर्नाटका के। फाइनली लगभग 20 साल के बाद आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ India ने सन्नाती की सुध ली है। उनके पास 300 करोड़ के आसपास का बजट है अब, जिसके माध्यम से वो यहाँ के एक्सकेवेशन को एक बार फिर से शुरू करेंगे। इसे देखिए, यहाँ पे जो रिमेन्स हैं उनको ऐसे खुले आसमान में छोड़ दिया गया था, जबकि ऐसे आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स को खुले आसमान में छोड़ा नहीं जाता, उन्हें प्रोटेक्ट करके रखा जाता है। पूरा मामला समझिए, ये सन्नाती जो एक छोटा सा गाँव है, भीमा नदी के किनारे है, चित्तारपुर जो तालुका है काला कालाबुरागी में, गुलबर्गा में, कर्नाटका में, वहाँ पे ये लोकेशन है। सन्नाती की लोकेशन मैप में आप देखना चाहिए तो ये देखिए सन्नाती की लोकेशन है कर्नाटका में, ठीक है। यहाँ पे स्पॉट किया गया है, आप इस लोकेशन को यहाँ देख ही रहे हैं। देखिए हुआ ये कि 1986 में यहाँ पे काली माता का एक मंदिर हुआ करता था, चंद्रलंबा टेम्पल कॉम्प्लेक्स, उसकी छत ढह गई। जब छत ढह गई तो फिर उस मलबे को साफ किया जाने लगा। जब मलबा साफ किया जाने लगा तो थोड़ा बहुत एक्सकेवेशन किया गया। जब एक्सकेवेशन किया जा रहा था काली टेम्पल के मलबे को साफ करने के दौरान जो कोलैप्स हो चुका था, तो वहां में वहां पे हमें कुछ अशोकन एडिक्ट्स मिले, उनके शिलालेख मिले जो कि प्राकृत लैंग्वेज में लिखे थे ब्राह्मी स्क्रिप्ट में। जब इसकी जानकारी मीडिया हाउसेस तक गई तो कई सारे हिस्टोरियंस को लगा कि ये एक बुद्धिस्ट साइट हो सकती है, एक प्रोमिनेंट बुद्धिस्ट साइट। तो वो लोग वहां पे रिसर्च करने के पर्पज से, जानकारी इकट्ठा करने के पर्पज से पहुंच गए। उसके बाद वहां पर एक स्तूपा भी मिल गया, जो ये माना जा रहा था कि उस समय का काफी बड़ा स्तूप रहा होगा। वहां पर हमें एक और इंटरेस्टिंग चीज मिली।
That was only surviving image of Mauryan emperor Ashoka. उनका एक स्टोन पोर्ट्रेट हमें वहां पे मिलता है, जहां पे इंस्क्रिप्शन में राया अशोका लिखा था ब्राह्मी में। इन चीजों ने काफी अट्रैक्ट किया जो आर्कियोलॉजिस्ट थे उनको। आर्कियोलॉजिकल एक्सकेवेशन स्टार्ट हुए। देखिए ये जो मामला है, जैसा कि मैंने आपको बताया, ये 1986 का है। इसके लगभग 8 साल बाद 1994 में यहाँ पे एक्सकेवेशन स्टार्ट हुए और ये एक्सकेवेशंस 2001 तक चले। 2001 के बाद आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ India ने इस पूरे रीजन को जैसे छोड़ सा दिया, जो जहां जैसे था वैसे छोड़ के वो चले गए और फिर इस एरिया की, इस जगह की किसी ने कोई सुध नहीं ली। हालांकि यूपीएससी को याद आ गई थी सन्नाती की, तो उन्होंने 2009 में, 2019 में इस पर एक प्रश्न भी पूछ लिया था। वो प्रश्न क्या था मैं आपको बताऊंगा, लेकिन अभी एक बार फिर से आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ India यहाँ पर जाएगा और यहाँ पे प्रॉपर आर्कियोलॉजिकल एक्सकेवेशंस किए जाएंगे। जो भी हमें एक्सकेवेशंस में चीज़ें मिली हैं उन्हें प्रोटेक्ट भी किया जाएगा। सिग्निफिकेंस क्या है सन्नाती की? हमें आगे आने वाले समय में पता चला कि यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा महास्तूप हुआ करता था, जिसे अधोलोक महाचैत्य कहा गया। अधोलोक का मतलब होता है पाताल लोक, जैसा कि इंस्क्रिप्शंस में लिखा हुआ था। अशोका का हमें स्कल्पचर पोर्ट्रेट मिला है जो कि काफ़ी ज़्यादा सिग्निफिकेंट है। वहाँ पे वो थ्रोन पे बैठे हुए हैं, उनके आसपास क्वींस हैं जो उस पोर्ट्रेट में दिखाई गई हैं। तो इसलिए ये सन्नाती की लोकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए प्रश्न क्या था 2019 का कि कौन से रिलीफ स्कल्पचर्स हैं, स्कल्पचर इंस्क्रिप्शन है जहां पे रायो अशोकन, किंग अशोका ये मेंशन किया गया है अशोक के पोर्ट्रेट के साथ। और इसका सही जवाब कंगनहल्ली, जो लोकेशन अभी मैं आपको बता रहा था, जो सन्नाती साइट का एक हिस्सा है, तो इसका सही जवाब था। तो वैसे एएसआई ने इसको भुला दिया था, लेकिन 2019 में यूपीएससी ने इसकी सुध ले ली थी और प्रश्न भी पूछ लिया था। तो लोकेशंस इंपॉर्टेंट होती हैं। हमारा next article Singalila national park के बारे में है। अभी इस एरिया में रेड पांडा को इंट्रोड्यूस किया जाएगा, इसी रेफरेंस में ये न्यूज़ है। प्लान ये है कि आने वाले 5 सालों में हम यहाँ पे लगभग 20 रेड पांडा इंट्रोड्यूस कर देंगे। सिंगालीला नेशनल पार्क एक नेशनल पार्क है जो कि सिंगालीला रिज के आसपास लोकेटेड है, 7000 फीट की ऊंचाई पर। दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट जो वेस्ट बंगाल का है वहाँ पे लोकेशन देखिए, यहाँ पर आपको सिंगालीला रिज मिलेगी और ये जो एरिया है ये सिंगालीला नेशनल पार्क का है। स्पॉट करके देखिए, ये दार्जिलिंग वाले एरिया में है, ठीक है। तो मैप में लोकेशन आपने देख ली, फंडामेंटल्स आपने समझे। अब देखिए जो पार्क है उसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिक्लेयर किया गया था 1986 में और नेशनल पार्क 1992 में। ईस्टर्न हिमालय का पार्ट है। यहाँ पे जो रिज है वो नॉर्थ साउथ उसका डायरेक्शन है, जो कि हिमालयन वेस्ट बंगाल को ईस्टर्न हिमालयन रेंज से अलग कर देता है। दो हाईएस्ट पीक है वेस्ट बंगाल में, पहला है संदाकफू, ये 3630 मीटर की है, और दूसरा है फालुत, ये 3600 मीटर का है। ये इसी रिज में लोकेटेड है पार्क के भीतर। रम्मम रिवर और श्रीखोला रिवर इसी पार्क से होकर गुजरती है। रेड पांडा की बात करते हैं तो एलुरस फुलजेंस, ये इसका साइंटिफिक नाम है, याद ना रहे समस्या की बात नहीं है। सिक्किम, वेस्ट बंगाल, मेघालय और अरुणाचल प्रदेश में भारत में आपको ये रेड पांडा मिल जाएंगे।
आईयूसीएन स्टेटस इंडेंजर्ड होता है। पेड़ों पे लार्जली रहने वाला ये एक मैमल है, बहुत ही क्यूट सा होता है। आप इमेज में भी देख सकते हैं, आपने मे बी कुंग फू पांडा जैसी मूवीज़ भी देखी हूँ। इंडिया, नेपाल, भूटान और नदन माउंटेन जो म्यांमार का है, सदर्न चाइना है, वहाँ पे ये पांडा आपको मिलता है। सिक्किम का स्टेट एनिमल भी है, शाई होता है, शर्मीला होता है, अकेले रहना पसंद करता है और इकोलॉजिकल चेंज का इंडिकेटर स्पीसीज भी है। अगर इकोलॉजी में बदलाव होगा तो इसे नुकसान होगा। ये 2200 से 4800 मीटर की ऊंचाई पर रहना पसंद करता है और बम्बू के फॉरेस्ट इसके बहुत ही फेवरेट होते हैं, वहाँ पे ये मजे से रहता है। देखिए पांडा पे नहीं लेकिन हाथी पे प्रश्न पूछा गया है, मतलब जीवों पे प्रश्न पूछे जाते हैं। चार स्टेटमेंट थे, 2020 में प्रश्न पूछा गया था कि फीमेल जो होती हैं एलिफेंट ग्रुप को वो लीड करती हैं। दूसरा था कि 22 मंथ इनका मैक्सिमम जेस्टेशन पीरियड होता है जब ये बच्चे को गर्भ में रखती हैं। और तीसरा ये है कि ये नॉर्मली केवल 40 वर्ष की आयु तक ही जो काव है उसको रख सकती हैं, ठीक है, काविंग कर सकती हैं, मतलब बच्चे को अपने गर्भ में रख सकती हैं। स्टेट्स में केरला में सबसे हाईएस्ट एलिफेंट पॉपुलेशन मिलती है। तो पहले दोनों स्टेटमेंट तो करेक्ट हैं, तीसरा इनकरेक्ट है बिकॉज ये छप्पन वर्ष की आयु तक काविंग कर सकती हैं, और ये गलत है बिकॉज सबसे ज़्यादा एलिफेंट्स आपको कर्नाटका में मिलते हैं, केरला में नहीं। तो वन एंड टू आंसर हो जाएगा इसका। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल आईएनएस विक्रांत के बारे में है। इसका फोर्थ फेज का सी ट्रायल अभी हाल ही में हुआ है, सक्सेसफुल भी हो गया है। इसके दौरान इसमें जो भी इक्विपमेंट लगे थे, सिस्टम था, हमने उसको टेस्ट किया है। इसका नाम हमने एक बहुत ही मैजेस्टिक क्लास के एयरक्राफ्ट कैरियर पे रखा हुआ है, जिसने इंडिया को 1961 से 97 के बीच में सर्व किया था, बाद में हमने उसको डीकमीशन कर दिया था। उसी के नाम पर हम अपना नया तैयार कर रहे हैं। ये इंडिया का पहला इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर है। अभी तक जो भी एयरक्राफ्ट कैरियर हैं वो हमने किसी न किसी देश से लिए हुए थे, लार्जली रशिया से, लेकिन ये हम अपना खुद का बना रहे हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। इसे बनाया जा रहा है इंडियन नेवी के डायरेक्टोरेट ऑफ नेवल डिजाइन के द्वारा। कोची शिपयार्ड लिमिटेड में इसे बिल्ड किया जा रहा है। दो सौ बासठ मीटर लंबा है, 2300 कंपार्टमेंट्स हैं, 1700 लोग ऑन बोर्ड जा सकते हैं, स्पेशल कैबिन्स हैं वुमेन ऑफिसर्स के लिए। बहुत हाई एंड टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल किया गया है, network centric distribution, data processing और कंट्रोल सिस्टम। बराक जो मिसाइल सिस्टम है जो डिफेंस के लिए इस्तेमाल किया जाता है, L R S A M, L R SAM, long range surface to air missile और सेंसर सब के साथ इक्विप किया गया है आईएनएस विक्रांत को। आईएनएस विक्रांत अगर फंक्शनल हो जाता है तो हमारे पास दो फंक्शनल एयरक्राफ्ट कैरियर होंगे। आईएनएस विक्रांत हो जाएगा, इसके अलावा आईएनएस विक्रमादित्य है जो राइट now functional है, तो विक्रमादित्य फंक्शनल है और विक्रांत अभी हमारे सामने आ ही जाएगा। अगर हम इसे बढ़िया से तैयार कर लेंगे, जो कि ऑलमोस्ट हो गया है, तो हम कुछ बहुत ही स्टैंडर्ड कंट्रीज की लीग में आ जाएंगे, USA, UK, France, Russia, Italy और चाइना जैसे, जिनके पास खुद से एयरक्राफ्ट कैरियर बनाने की क्षमता है। हमारा next article directorate general of civil aviation यानी कि डीजीसीए के बारे में है। अभी हाल फिलहाल में स्पाइस जेट में बहुत सारी टेक्निकल प्रॉब्लम्स आ रही हैं और इससे देखिए लोग बहुत घबरा जाते हैं। अभी हाल फिलहाल में एक टेक्निकल ग्लिच आया था, तो इसी को लेकर अभी directorate general of civil aviation ने उनको एक शो कॉज नोटिस दिया है कि आखिर आप अपनी सेफ्टी इंश्योर क्यों नहीं कर पा रहे हैं। मामला क्या है, directorate general of civil aviation है क्या? मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन का एक अटैच्ड ऑफिस है, रेगुलेटरी बॉडी है। इनका बेसिक फंक्शन ही है कि ये देखें कि जो एयरलाइंस है वहाँ पे सेफ्टी इंश्योर रहे। ये रेगुलेशंस देखते हैं एयर ट्रांसपोर्ट का।
भारत के भीतर या भारत से बाहर जो भी एयरवेज में काम करने वाले एविएशंस या फ्लाइट्स हैं उनमें। ये सिविल एयर रेगुलेशंस देखते हैं, मतलब वो जो पैसेंजर्स को एक जगह से दूसरी जगह पे लेके जाते हैं उनकी सेफ्टी और एयर वर्दीनेस स्टैंडर्ड्स को भी देखते रहते हैं। कोऑर्डिनेट करते हैं इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन के साथ। एयरक्राफ्ट रूल 1937 के तहत इनके पास अधिकार है कि एक करोड़ रुपए तक का फाइन इंपोज कर सकते हैं अगर कोई ऐसा एयरक्राफ्ट है जो पैसेंजर्स की लाइफ को थ्रेट में डाल रहा है। फर्दर रेगुलेटर के पास किसी एयरलाइन के एयर ऑपरेटर सर्टिफिकेट को भी सस्पेंड करने का अधिकार है, जो बहुत ज़रूरी है अगर आप कमर्शियल एयर सर्विसेज देना चाहते हैं तो। सर्टिफिकेट गया मतलब आप फ्लाइट्स उड़ा नहीं सकते। तो अब स्पाइस जेट जो है वो निशाने पे है, उन्हें अपने सेफ्टी स्टैंडर्ड्स इन्हेंस करने होंगे। रिविजन करते हैं। ओ वैली नीलगिरी डिस्ट्रिक्ट में है तमिलनाडु के, सही है। रेड पांडा आईयूसीएन में लिस्ट में वल्नरेबल है, गलत है, इंडेंजर्ड है। INS Vikrant strategic strike nuclear submarine है, सबमरीन तो कतई नहीं है, ये तो एक एयरक्राफ्ट कैरियर है। सिंगालीला नेशनल पार्क अरुणाचल प्रदेश, गलत है, वेस्ट बंगाल। तो हमारा आज का ये सेशन यहाँ पे समाप्त होता है। बहुत बहुत धन्यवाद।